Hey guys, welcome once again to the channel Padhai Commerce Ki। इस चैनल के अंदर हम आपके Commerce के डाउट हमारे सॉल्यूशन के थ्रू सॉल्व करते हैं, सो that आप जो भी डाउट्स है उसको क्लियरली एंड इजी लैंग्वेज में आप समझो एंड आप अपने एग्जाम में बेटर परफॉर्म करो। ये हमारे चैनल का मोटिव है। आज हम जिस पे Video बना रहे हैं वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Admission of partner के अंदर, that is called as goodwill. तो आज हम इस Video के अंदर देखेंगे कि goodwill क्या है, इसके मेथड्स क्या है, इसको कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है, और इसके ही कंटिन्यूएशन में हम आगे के वीडियोस बनाएंगे जहां पे हम इनके अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे कि जब आप मेथड्स ऑफ goodwill कैलकुलेट कर लेते हो तो आप उस goodwill को अकाउंटिंग या बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर कैसे ट्रीटमेंट दिया जाता है वो हम आगे वाले वीडियोस में कंटिन्यूएशन बनाएंगे। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं, हम आज डिस्कस करेंगे goodwill. तो जनरली goodwill जब भी बिजनेस आप करते हो तो आप अपने बिजनेस का एक मार्केट में ब्रांड नेम क्रिएट कर देते हो, और ये ब्रांड नेम जो होता है वो आप अपने प्रोडक्ट के थ्रू क्रिएट करते हो, आपके सर्विसेज के थ्रू क्रिएट करते हो, या तो फिर जो आप प्राइस ऑफर कर रहे हो अपने प्रोडक्ट्स का उसके थ्रू क्रिएट करते हो। तो जब भी बिजनेस क्वालिटी प्रोडक्ट देता है, अच्छी सेल्स सर्विस देता है और अच्छा रीजनेबल प्राइस देता है, तब हम goodwill of a business create होता है मार्केट में। अब आपके मन में एक डाउट रहेगा कि अगर ब्रांड नेम मार्केट में कंपनी का क्रिएट हो रहा है तो उससे हम लोग को अकाउंटिंग में क्या लेना देना है। यहां पे मैं क्लैरिफाई करना चाहूंगा, जब भी हम लोग ब्रांड नेम क्रिएट करते हैं goodwill या कंपनी का नाम क्रिएट होता है मार्केट में, तो ब्रांड नेम का हम लोग वैल्यूएशन करते हैं, एक वैल्यू निकालते हैं। इस वैल्यू को ही हम लोग अकाउंटिंग में हम goodwill बोलते हैं।
तो इस goodwill को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास कुछ मेथड्स है, वो आपको ध्यान से देखने चाहिए। बट इसके पहले हमेशा याद रखो, जब भी आप Admission of partner का सम करोगे तो आपको new PSR and SR, that is new profit sharing ratio and sacrifice ratio of the partners निकालने की जरूरत पड़ेगी बिफोर सॉल्विंग द सम। अगर आप उस Video को मिस कर चुके हो तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा हमारा प्रीवियस Video देखें, जहां पे हम लोग ने आपको बताया है कि how to calculate PSR and SR। हम बहुत इजी लैंग्वेज में उसको बता चुके हैं। उसके बाद आप इस Video को कंटिन्यू कर सकते हो। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट देने के पहले हम लोग को goodwill कैलकुलेट करना पड़ता है। तो अभी हम लोग method ऑफ कैलकुलेटिंग goodwill के कितने मेथड्स है और उसके फॉर्मूलाज क्या है वो हम देखेंगे। जैसे कि goodwill बहुत सारे मेथड्स के अंदर कैलकुलेट कर सकते हो। जैसे कि फर्स्ट method है जो सबसे सिंपल है, that is called as average profit method. हम आपको हर method यहाँ पे लिख के दिखाएंगे और method में आप फॉर्मूलाज क्या अप्लाई करते हो और उसके कुछ इलस्ट्रेशन हम सॉल्व करेंगे। तो जैसे पहला method है average profit method, दूसरा method आता है super profit method, तीसरा method आता है annuity method, चौथा method आता है आपका कैपिटलाइजेशन method और capitalisation of super profit method. तो जैसे कि आप देख रहे हो यहां पे पांच अलग-अलग method मैंने बताए हैं। पहला है average profit method, दूसरा है super profit method, तीसरा है annuity method, चौथा है कैपिटलाइजेशन method, पांचवा है capitalisation of super profit method. ये सारे method goodwill calculate करने के लिए हम लोग अप्लाई करते हैं।
तो हम आगे वाले कंटिन्यूएशन Video में सारे goodwill के method और उसके इलस्ट्रेशन हम सॉल्व करेंगे, बट जो आपको बेसिक ट्वेल्थ के लिए एप्लीकेबल होता है वो आपको दो method है, one is average profit method and one is super profit method. तो इस चीज को ही हम अभी फिलहाल फोकस करेंगे। ये जो methods है वो आपको ट्वेल्थ पास होने के बाद Degree में एप्लीकेबल हो जाते हैं। तो जब आप Degree में जाओगे बीकॉम, बीएमएस, बैफ एंड ऑल में, तब आपको ये methods वहां पे एप्लीकेबल होते हैं। तो ये method, ये जो दो method हम सिखाएंगे आज, वो सिर्फ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए एप्लीकेबल होगा। अगर आपको ये methods के ऊपर goodwill सीखना है तो प्लीज आप हमारे कमेंट सेक्शन में आप comment करो कि हम लोग को annuity method सीखना है, तो मैं annuity method के ऊपर goodwill Video बना के आप अपलोड कर दूंगा। तो चलिए सीखते हैं method one, that is average profit method. Average profit method के अंदर ये सबसे सिंपल method है for calculation of goodwill, easy method है। जो स्टेप्स फॉलो करने रहेंगे आपको, इसमें दो स्टेप फॉलो करने रहते हैं। स्टेप नंबर वन जो हम लोग देखेंगे, जैसे कि आप देख रहे हो नाम is average profit, मतलब goodwill जो आप वैल्यू करोगे वो आप एवरेज प्रॉफिट के बेस पे करोगे। तो step one is for calculation of average profit. Average profit का फॉर्मूला क्या अप्लाई करोगे? Average profit would be equals to total profit of the firm for the last few years minus loss. अगर कोई लॉस दिया है बिजनेस में, ठीक है, कोई एक पर्टिकुलर ईयर में आपने लॉस किया तो आप उसको माइनस करोगे, divide by number of years. जैसे कि अगर अज्यूम करो हम चार साल का प्रॉफिट कैलकुलेट कर रहे हैं लास्ट फोर इयर्स का, उसमें से एक साल लॉस का है, तो आप यहां पे चारों साल का फिगर लिखोगे, प्रॉफिट को ऐड करोगे और लॉस को माइनस करोगे, बट जो डिवाइड करोगे वो डिवाइड होगा फोर से, क्योंकि हम लोग ने चार साल का प्रॉफिट या लॉस हम लोग ने लिया है, तो वैसे ही हम लोग डिवाइड भी किससे करेंगे, चार साल से। जो स्टेप नंबर टू है, स्टेप नंबर टू आपको फॉलो करना है goodwill calculation के लिए। So goodwill will be equal to average profit into number of years of purchase.
यानी कि जो एवरेज प्रॉफिट का आंसर यहाँ पे आएगा आप वो यहाँ पे लिखोगे एंड उसको नंबर ऑफ ईयर्स से ऑफ परचेज से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको goodwill का आंसर मिलेगा। अब ये number of years of purchase क्या है? Number of years of purchase है कि एक पर्सन या एक बिजनेस लास्ट नेक्स्ट ईयर्स के कितने प्रॉफिट या एवरेज प्रॉफिट देने के लिए या परचेज करने के लिए रेडी है। तो अगर समझो मिस्टर ए नेक्स्ट 2 इयर्स के प्रॉफिट परचेज करने के लिए रेडी है तो आप यहाँ पे लिखोगे 2 would be multiply by average profit, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका goodwill. तो चलिए देखते हैं इसका एक इलस्ट्रेशन सो दैट आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। Then we would move on to the super profit method. ये रहा आपका इलस्ट्रेशन। इस इलस्ट्रेशन के अंदर आपको goodwill कैलकुलेट करना है average profit method के अंदर। तो जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे 2018 का रुपीज 20,000 एज अ प्रॉफिट दिया है, 2019 का रुपीज 30,000 एज अ प्रॉफिट दिया है एंड 2020 का 5,000 एज अ लॉस दिया है। Number of years of to be purchase is 2 years. तो average profit method के अंदर स्टेप 1 क्या रहता है? Step 1 is to calculate average profit. तो एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे, जैसे कि average profit equals to total profit of the firm minus loss. अगर लॉस दिया है तो आप क्या करोगे, माइनस करोगे अपॉन नंबर ऑफ ईयर्स। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखोगे टोटल प्रॉफिट हम लोग को 2 साल है और जो लॉस है वो हमारा थर्ड ईयर का है। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। टोटल प्रॉफिट में क्या करेंगे, 20,000 हम लोग फर्स्ट ईयर का प्रॉफिट है प्लस 30,000 हमारा सेकेंड ईयर का प्रॉफिट है, और यहाँ पे आप लॉस देख रहे हो 5,000 का, तो लॉस क्या करेंगे हम लोग माइनस करते हैं, लॉस को माइनस कर देंगे 5,000, डिवाइड बाय 3 करेंगे बिकॉज हम लोग को 3 साल का ही फिगर बोला हुआ है। तो इसका आंसर आएगा 20 plus 30 is 50 minus 5, that gives you 45। तो यहाँ पे आंसर आएगा 45,000 upon 3, that is nothing but 15,000। तो जो हम लोग को एवरेज प्रॉफिट आया वो कितना आया, 15,000।
अब हम फॉलो करेंगे स्टेप नंबर टू। स्टेप टू क्या है? टू कैलकुलेट goodwill. तो स्टेप टू अभी देखेंगे। goodwill का फॉर्मूला क्या आता है? Goodwill equals to average profit into number of years of purchase. तो जैसे कि हम देखेंगे एवरेज प्रॉफिट हम लोग को कितना आया था, हम लोग को एवरेज प्रॉफिट आया था फिफ्टीन थाउजेंड और यहाँ पे नंबर ऑफ ईयर्स कितना दिया है परचेज करने के लिए, टू। तो हम लोग कितने से मल्टीप्लाई कर देंगे, टू से आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो फिफ्टीन टू ज़ा जो आंसर आएगा that would be nothing but goodwill. तो यहाँ पे goodwill कितना आया, थर्टी थाउजेंड। इस method के अंदर goodwill कितना आया, थर्टी थाउजेंड। अब अगर समझो आपको number of years of purchase नहीं दिया एग्जाम में, टू इयर्स हम लोग नहीं दे रहे, तो आप क्या करना, जो आपका एवरेज प्रॉफिट का आंसर आएगा वो ही आपका goodwill का आंसर रहेगा, because यहाँ पे number of years of purchase कुछ नहीं है, तो it has to be assume to be one. चलिए देखते हैं हमारा second method that is called as super profit method. ये method थोड़ा सा एडवांस method है calculation ऑफ goodwill के अंदर, जहां पे हम लोग को चार स्टेप फॉलो करने की जरूरत है। स्टेप नंबर वन आपको जो फॉलो करना रहेगा वो रहेगा calculation ऑफ एवरेज प्रॉफिट। वो हम लोग ने ऑलरेडी फर्स्ट method के अंदर देख चुके हैं। Total profit minus loss upon number of years, ये ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं average profit method के अंदर। स्टेप नंबर टू, यहाँ पे आप Calculation करोगे नॉर्मल प्रॉफिट का। नॉर्मल प्रॉफिट क्या होता है, जो एक बिजनेसमैन अज्यूम करता है कि अगर हम इतना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो हम लोग को एक अमाउंट रिटर्न मिलना चाहिए। तो इसका फॉर्मूला है capital employed into NRR, that is rate of return, या इसको कभी-कभी हम लोग एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न भी बोला करते हैं। कैपिटल एम्प्लॉयड क्या होता है, amount invested in a business, but technically capital employed का भी हम लोग को Calculation करना पड़ता है, जो हम आगे Video में बता देंगे कि कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे कैलकुलेट करते हैं। एनआरआर इज या ERR, that is expected rate of return is, आप जितना अमाउंट इन्वेस्ट करते हो बिजनेस में, आप एक्सपेक्ट करोगे कि इतना मुझे मिलना चाहिए। जैसे अब अगर आप एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हो, आप अज्यूम करोगे कि टेन थाउजेंड आपको रिटर्न मिलना चाहिए, तो you are expecting rate of return at a rate of ten percent. तो ये हो गया आपका स्टेप नंबर टू। स्टेप नंबर थ्री आपको फॉलो करना पड़ेगा to calculate super profit. Super profit का फॉर्मूला है Average profit minus normal profit, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा एवरेज प्रॉफिट का और जो नॉर्मल प्रॉफिट का आंसर आएगा वो आप यहाँ पे लिख के माइनस करोगे तो आपको सुपर प्रॉफिट का आंसर मिल जाएगा। And the step number 4 in this method is to calculate goodwill. Goodwill equals to super profit into number of years of purchase. हम लोग ने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है number of years of purchase क्या है कि फ्यूचर में आप इतना प्रॉफिट को हम परचेज करने के लिए रेडी है। So that would give you an answer of goodwill. तो चलिए इसका एक इलस्ट्रेशन देखते हैं। तो चलिए देखते हैं illustration on super profit method. यहाँ पे देख सकते हो आप capital employed is rupees 1 lakh, NRR normal rate of return है, expected rate of return is 10%, number of years of purchase is 3 years. यहाँ पे हम लोग एवरेज प्रॉफिट के लिए पहले वाला इलस्ट्रेशन ही कंटिन्यू करेंगे। तो स्टेप नंबर 1 हम लोग ने पहले वाले इलस्ट्रेशन से लिया है, जहाँ पे एवरेज प्रॉफिट का आंसर आता है हमारा रुपीज 15,000। अगर आप वो इलस्ट्रेशन मिस कर दियो तो इस Video को थोड़ा रिवाइंड करके आप देख सकते हो कि एवरेज प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करते हैं। स्टेप नंबर 2 हमारा है टू कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट। तो नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या है? Normal profit equals to capital employed into NRR, right. तो यहाँ पे कैपिटल एम्प्लॉयड हमारा कितना है? 1 लाख रुपीस, और NRR expected rate of return कितना होगा? 10, that is 10 upon 100। तो नॉर्मल प्रॉफिट का आंसर कितना आ रहा है हम लोग को? रुपीस 10,000। तो ये आ गया नॉर्मल प्रॉफिट। अब स्टेप नंबर 3, स्टेप नंबर 3 कैलकुलेट करने के लिए हम लोग को सुपर प्रॉफिट फाइंड आउट करना पड़ता है। तो सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या है? Super profit equals to average profit minus normal profit, जो हम लोग ने ऑलरेडी कैलकुलेट करके रखा है। तो यहाँ पे एवरेज प्रॉफिट का आंसर है 15,000 और नॉर्मल प्रॉफिट का आंसर आया था 10,000। सो सुपर प्रॉफिट का answer is rupees 5,000। Step number 4 क्या है? Step number 4 is to calculate goodwill. तो स्टेप नंबर 4, goodwill equals to super profit into number of years of purchase. Alright, तो यहाँ पे जो ये सुपर प्रॉफिट का आंसर आया 5000, वो हमारा सुपर प्रॉफिट के यहाँ पे है and number of years of purchase यहाँ पे 3 दिया है। So goodwill of a firm would be 15,000। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो goodwill हम लोग को कितना आ रहा है 15,000। तो ये रहेगा आपका स्टेप नंबर 4 जहां पे आपको goodwill का आंसर मिलेगा। अगर आप इस Video को अच्छी तरीके से समझ गए हो तो प्लीज Like करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने रिलेटिव्स में, और जिससे भी आप समझ सकते हो कि ये बेनिफिट करेगा इस method को समझने के लिए। Till then take care, thank you.